हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। आप CLASS VIII में आज सिविक्स के अध्याय चार केंद्र की सरकार पढ़ेंगे। जैसे कि हमने जानते हैं कि हमारे देश में राज्य सरकारों के अलावा एक और सरकार भी है जो पूरे देश को कई मामलों जैसे रक्षा, डाकघर, बैंक, रेल सेवा आदि की देखरेख करती है और पूरे देश के लिए विषयों को पर कानून बनाती है। इस प्रकार सरकार को क्या कहते हैं? केंद्रीय सरकार कहते हैं। इस सरकार के कार्य देश की राजधानी दिल्ली में किए जाते हैं, इसलिए आम शब्दों में कई बार इसे दिल्ली वाली सरकार भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? दिल्ली वाली सरकार भी कहा जाता है। जैसे कि संसद, आप लोग जानते हो संसद किसे कहते हैं? संसद में पूरे देश के लिए कानून बनाने का कार्य लोकसभा, राज्यसभा करती है और जिससे राष्ट्रपति के हस्ताक्षर होना अनिवार्य होता है। बिना हस्ताक्षर के कोई भी कार्य नहीं किया जाता है ना। राष्ट्रपति तथा इन दोनों सदनों को ही मिलाकर संसद कहते हैं। जैसे कि ये चित्र में संसद भवन दिखाया गया है और यह भारत की राजधानी दिल्ली में है। आजकल तो सभी जानते हैं कि लोकसभा क्या है, राज्यसभा क्या है। टीवी चैनलों हर जगह आपको नॉलेज नेट के द्वारा सभी जानकारी उपलब्ध हो जाती है। जैसे कि लोकसभा, जिस प्रकार राज्यों को विधानसभा क्षेत्रों में बांटा गया है, उसी प्रकार पूरे देश को लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों में बांटा गया है। इन क्षेत्रों में विभाजन का आधार भी जनसंख्या की ही है। जैसे लगभग दस लाख एक सौ दस लाख चुनाव क्षेत्र बनाए गए। भारत में कुल लोकसभा दो सदस्य मनोनीत किए गए। हमारे छत्तीसगढ़ में ग्यारह लोकसभा क्षेत्र हैं। जैसे कि लोकसभा के सदस्य का चुनाव जनता के द्वारा किया जाता है और अपने कार्यकाल के पाँच साल वर्ष पूरा होता है और एक सदस्य ही एक ही क्षेत्र के प्रतिनिधि होता है। राज्यसभा, इसमें भी केंद्र के सभी राज्य सरकार के प्रतिनिधि हो, इसके लिए एक और सभा का गठन किया जाता है जिसे हम राज्यसभा कहते हैं। इसे राज्य सरकार की प्रतिनिधि सभा भी कहते हैं। राज्यसभा में दो सौ पचास सदस्य और इसमें दो सौ अड़तीस सदस्यों को राज्य सरकार चुनकर भेजती है और बारह सदस्य ऐसे होते हैं जिसमें कला, विज्ञान, साहित्य, संगीत आदि क्षेत्रों के ख्याति से प्राप्त होता है, उन्हें वो जगह भेजा जाता है। जैसे उन्हें राष्ट्रपति द्वारा ही मनोनीत किया जाता है। छत्तीसगढ़ राज्य में पाँच सदस्य मनोनीत किया जाता है। कहाँ? छत्तीसगढ़ राज्य में। राज्यसभा सदस्यों का कार्यकाल छः वर्षों के लिए किया जाता है। अब समस्या होगी कि संसद के कार्य क्या क्या होते हैं, मतलब संसद के प्रमुख कार्य क्या है? कानून बनाना है। दूसरा, मंत्रिमंडल के कार्यों की समीक्षा करना और जवाबदेही सुनिश्चित करना कि कब, कैसे और क्या, क्या कार्य को कैसे किया जाना है और क्या कानून बनाना है कि आगे देश के लिए सही बने। कार्यपालिका, अब कार्यपालिका क्या है? संसद में जो कानून बनता है उसे लागू करने की जवाबदारी की सरकार के जिस महत्वपूर्ण अंग की होती है वो क्या कहलाती है? कार्यपालिका, जो कानून के अंतर्गत किया जाता है, जिसको सरकार द्वारा भेजते हैं। कार्यपालिका का मुखिया कौन रहता है? राष्ट्रपति। सरकार का समस्त कार्य राष्ट्रपति के नाम से किया जाता है, लेकिन वास्तव में निर्णय कौन करता है? पीएम, प्रधानमंत्री के नेतृत्व में उसके मंत्रिपरिषद के द्वारा किए जाते हैं। राष्ट्रपति, भारत की कार्यपालिका की मुखिया राष्ट्रपति है। सरकार के समस्त कार्य राष्ट्रपति के नाम से किया जाता है, लेकिन वास्तव में निर्णय प्रधानमंत्री व उसके मंत्रिपरिषद द्वारा किया जाता है। उदाहरण के लिए जैसे कि आपने समाचार पत्रों में, टीवी में देखा ही होगा, संसद के में महिलाओं के लिए स्थान सुरक्षित रखने के लिए आरक्षण और बहुत बहस होती है है ना। यदि मंत्रिपरिषद यह निर्णय नहीं लेती है कि महिलाओं को संसद में आरक्षण मिलना चाहिए तो यह राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बिना कानून नहीं बन सकता। और कई महत्वपूर्ण बात बातें हैं जो राष्ट्रपति की शक्तियाँ के अंतर्गत आते हैं। जैसे कि पहला है राज्यों के राज्यपालों, महाअधिवक्ता, कानून, मुख्य चुनाव आयुक्त, उस न्यायालय, उच्च न्यायालय, उच्चतम न्यायालय, मुख्य न्यायाधीश, संघ लोक आयोग अध्यक्ष आदि की नियुक्ति भी राष्ट्रपति ही करता है। राष्ट्रपति भारत की सेनाओं के सर्वोच्च सेनापति भी होता है। राष्ट्रपति दूसरे देशों से युद्ध की घोषणा, संधियों व समझौते कर सकते हैं और राष्ट्रपति के पास क्षमादान करने की भी शक्ति होती है। यदि भारत में युद्ध आदि का खतरा हो तो राष्ट्रपति पूरे देश के लिए आपातकाल की घोषणा कर दिया जाता है। राष्ट्रपति इन सारी राष्ट्रपति इन सारी शक्तियों का उपयोग प्रधानमंत्री, पीएम तथा मंत्रिपरिषद की सलाह से करता है। राष्ट्रपति की नियुक्ति के लिए भी क्या योग्यता होनी चाहिए, कार्यकाल कितने वर्ष का होना है, कौन सा कार्य कैसे किया जाना है, राष्ट्रपति की कौन कौन सी शक्तियाँ है, ये सब चर्चा राष्ट्रपति के नियुक्ति के समय किया जाता है। न्यायपालिका, जिला न्यायालय एवं उच्च न्यायालय के बारे में अध्ययन किया है हमने पिछली कक्षा में, है ना। अब हम सर्वोच्च न्यायालय के बारे में अध्ययन करेंगे। इस देश में सबसे बड़ा न्यायालय कहाँ है? दिल्ली में। इस उच्चतम न्यायालय भी इसे उच्चतम न्यायालय भी कहा जाता है। और उच्चतम न्यायालय के अधिकार की शक्तियाँ क्या हो जाती हैं? तीन भागों में या तीन प्रकार में बांटा गया है। प्रारंभिक अधिकार क्षेत्र, इसके अंतर्गत है ऐसे मुकदमे जो केंद्र व राज्य सरकार के बीच हो, है ना, ऐसा सुनवाई किया जाता है। ऐसा मुकदमे जो दो या दो से अधिक राज्यों के मध्य हो या ऐसे मुकदमे जो कि नागरिक के मौलिक अधिकारों का हनन में संबंधित हो, ये क्या है? प्रारंभिक अधिकार का क्षेत्र के अंतर्गत लिखा लिखा गया है। अपीलीय अपीलीय अधिकार, इसके अंतर्गत न्याय यह न्यायालय संवैधानिक, दीवानी और फौजदारी मामलों में उच्च न्यायालयों के निर्णय के विरुद्ध अपील सुन सकता है। क्या है? दीवानी, फौजदारी मतलब फौजी के लिए और कोई अधिकारियों के लिए ये विरुद्ध अपील किया जा सकता है। क्या है? अपीलीय अधिकार। ये हमारा सर्वोच्च न्यायालय है जो नई दिल्ली में है। थर्ड है परामर्श क्षेत्र अधिकार। इसके अंतर्गत राष्ट्रपति किसी सार्वजनिक महत्व, निधि या तथ्यों के बारे में सर्वोच्च न्यायालय के पास परामर्श ले सकते हैं और लेकिन इस परामर्श को मानने के लिए राष्ट्रपति बाध्य नहीं होता, मतलब वो स्वीकार नहीं करता। सर्वोच्च न्यायालय नागरिकों के मूल अधिकारों को भी रक्षा करता है। यह संसद द्वारा पारित अधिनियमों को पुनः अवलोकन करके किया जाता है और संविधान के प्रावधानों के विरुद्ध होने पर उन कानूनों को अवैध घोषित कर सकता है। जैसे कि अभी अभ्यास के प्रश्न में दिया गया है, केंद्र सरकार किसे कहते हैं, केंद्र सरकार सभी अंगों के नाम, देश के संसद से आप क्या समझते हैं, संसद के कार्य क्या, केंद्र सरकार क्या है। हमारे देश में राज्य सरकार के अलावा एक और सरकार है जो पूरे देश को कई मामलों जैसे रक्षा, डाकघर, बैंक, रेल सेवा आदि की देख रेख के लिए जो करती है, उसे पूरे देश के लिए कई विषयों में कानून बनाती है, उसे क्या कहते हैं? केंद्र सरकार कहते हैं। केंद्र सरकार के अंगों के नाम क्या है? लोकसभा, राज्यसभा, कार्यपालिका, न्यायपालिका। अब आगे है देश के संसद से आप क्या समझते हैं? देश के संसद से आप क्या समझते हैं? पूरे देश के लिए कानून बनाने का कार्य लोकसभा एवं राज्यसभा करती है, जिसमें राष्ट्रपति का हस्ताक्षर होना अनिवार्य होता है और राष्ट्रपति तथा इन दोनों के सदनों को ही मिल मिलाकर जो संसद कहते हैं, यह भारत की राजधानी कहाँ है? दिल्ली में। ये देश के संसद से आप समझते हैं। अब देश का कानून बनाने का कार्य सरकार के किस अंग का है? देश के कानून बनाने का कार्य राज्यसभा के संसद का प्रमुख कार्य कानून बनाना होता है। किसका कार्य होता है? देश के संसद का प्रमुख कार्य क्या होता है? कानून बनाना होता है। और राष्ट्रपति के चार महत्वपूर्ण शक्तियाँ के बारे में लिखें। अब इसके बारे में लिखें, जैसे कि राज्यों के राज्य के राज्यपालों, महाधिवक्ता, मनुष्य सचिव मुख्य चुनाव आयुक्त, उच्च न्यायालय उच्च न्यायालय, उच्चतम न्यायालय, मुख्य न्यायाधीश, संघ लोक सेवा आयोग के लिए अध्यक्ष आदि का नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति ही करता है। ये क्या है? संसद के चार महत्वपूर्ण शक्तियाँ। अब संसद के कार्य, संसद के कार्य को लिखिए। संसद के कार्य तो प्रमुख कार्य कानून बनाना ही होता है, दूसरा मंत्रिमंडल के कार्यों को समीक्षा करना और जवाबदेही सुनिश्चित करना, मतलब सभी निर्णय सही ढंग से लिया जाना राष्ट्रपति का मुख्य कार्य होता है। अब मेन है सर्वोच्च न्यायालय, प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद की नियुक्ति कौन करता है? कौन करता है? बहुमत दल के नेता, लोकसभा के बहुमत दल के नेता और जिस दल में दलों के लोगों से सदस्य निर्वाचित होते हैं, अधिक सदस्यों के द्वारा जिसका समर्थन प्राप्त होता है, उसे प्रधानमंत्री के पद पर आसानी से कर दिया जाता है, जिसमें राष्ट्रपति का हस्ताक्षर होता है। राष्ट्रपति के द्वारा प्रधानमंत्री के सदस्यों के दिए गए नामों के आधार पर ही राष्ट्रपति के द्वारा मंत्री परिषद का भी चुनाव होता है। सर्वोच्च न्यायालय का सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार को लिखें। अभी हमने पढ़ा है कि सबसे पहले क्या है? सबसे पहले है प्रारंभिक अधिकार क्षेत्र, अपीलीय अधिकार क्षेत्र और परामर्श क्षेत्राधिकार। इन तीन टॉपिक को लिखा गया है। आप इस चैप्टर का नोट्स या पीडीएफ बनाइए और नोट्स कंप्लीट करके कॉपी चेक करवाना है। ओके बच्चों, थैंक यू.